Hi guys, all about exam YouTube channel में आप सबों का स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो हमारा SSC CGL 2019 का रिजल्ट आने वाला है। और चूँकि आप सब जानते हैं कि यह रिजल्ट का डेट यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है हमारे board CGL SSC CGL board के द्वारा, एसएससी आयोग के द्वारा यह डेट जून में फिक्स किया गया था कि जून के मंथ में आपका रिजल्ट पब्लिश कर दिया जाएगा, जून 2020 में। तो हम ये डेट देखेंगे किस डेट को आपका रिजल्ट पब्लिश किया जाएगा और वो कौन सा टाइमिंग होगा जब आपका रिजल्ट पब्लिश किया जाएगा। साथ ही हम इस वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट जो आपके बात बात करने वाले हैं वो है SSC CGL के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। चूँकि बहुत सारे छात्र के मन में अभी डाउट्स है कि क्या प्रिपरेशन करें। आप सब जानते हैं कि जो सीजीएल टायर टू का जो डेट है ऑलरेडी आयोग के द्वारा घोषित कर दिया गया है। आपका जो सीजीएल टायर टू का एग्ज़ाम है वो पहले से अक्टूबर के मंथ में घोषित कर दिया गया है। तो इस दौरान आपको यहाँ पे जो सीजीएल का कट ऑफ्स है और साथ ही सीजीएल का जो रिजल्ट का डेट है, टायर वन के रिजल्ट का डेट, वो जानना बहुत ज़रूरी है कि कब आपका रिजल्ट आ रहा है। तो उसी को हम लोग आज इस वीडियो में अच्छी तरह से देखेंगे। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को अंत तक देखिए। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उन सारे सीजीएल के छात्रों के पास पहुंच पाए नोटिफिकेशन। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं क्या है। आप यहां पे देख सकते हैं कर्मचारी चयन आयोग एसएससी संयुक्त स्नातक स्तर जो सीजीएल टायर वन का यहाँ पे 2019 का परिणाम है, देख सकते हैं। इसके ये आधिकारिक website S S C dot nic dot in पर जारी किया जाना है। और नोटिफिकेशन यहाँ पे जानते हैं कि जो अभी नोटिफिकेशन आया था उसमें कहा गया था कि जून 2020 में परिणाम को घोषित कर दिया जाएगा। और बता दें आपको कि जो यहाँ पे 2 मार्च से लेकर के 11 मार्च 2020 के बीच में यह परीक्षा आयोजन आयोजित की गई थी और परीक्षा में लगभग 131 परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। आप इसे देख सकते हैं, परीक्षा में देख सकते हैं कितने छात्र बैठे थे। तो परीक्षा में लगभग 25 लाख छात्र यहाँ पे जो 25 लाख उम्मीदवार थे उन्होंने हिस्सा लेने का काम किया था। अब आपका यहाँ पे टायर वन हो चुका है और टायर टू आपका होने वाला है। जो छात्र टायर वन में क्वालिफाई करेंगे उन्हें ही टायर टू में मौका दिया जाएगा। और ये देख सकते हैं टायर टू का डेट भी फिक्स कर दिया गया है, उसे एक बार मैं रिपीट कर दे रहा हूँ जिससे आप लोग तरोताज़ा हो जाइए इस न्यूज़ से। चौदह से लेकर के सत्रह बीच के सत्रह अक्टूबर, चौदह से लेकर के सत्रह अक्टूबर 2020 के बीच में आपका टायर टू आयोजित होना है। और फिर आगे हम बात करें तो देख सकते हैं कि जो आपका रिजल्ट है इसी वेबसाइट पर S S C dot nic dot in पर जारी किया जाना है। वो ये इम्पोर्टेंट नहीं है, सबसे इम्पोर्टेंट जो है आपका रिजल्ट, आपका रिजल्ट कैसे पब्लिश किया जाएगा और आपके कटअप्स क्या होंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो नए छात्र हैं एसएससी के वो भी जान लें और जो पुराने छात्र जो नहीं जानते वो भी जान लें कि आपका एसएससी का जो रिजल्ट पब्लिश किया जाना है वो एसएससी का रिजल्ट अभी चूँकि आप सब टायर वन दे चुके हैं, आपका आंसर की आ गया था। आंसर की आने के बाद आप उसको आप मैच किए हैं और आप अपने से रॉ मार्क्स निकाल चुके हैं, अपने रॉ मार्क्स का एक एस्टिमेट अंदाज़ा लगा चुके हैं आपका रॉ मार्क कितना है। तो इस बार जो एसएससी रिजल्ट जारी करेगा तो इसमें एसएससी दो मेन चीज़ जारी करेगा। तो पहला तो हो गया आपका कट ऑफ, कितना कट ऑफ गया है वो आपको रिलीज करेगा, और दूसरा रिलीज करेगा कितने छात्रों का सिलेक्शन हो गया, उन छात्रों के सिलेक्शन का लिस्ट जारी करेगा। तो दूसरा करेगा सिलेक्शन लिस्ट का एक पीडीएफ जारी करेगा। इसमें आपका नॉर्मलाइज करके कितना मार्क्स आया इसको अभी जारी नहीं करने जा रहा है SSc CGL के इस एसएससी बोर्ड ने। एसएससी बोर्ड जो है आपका नॉर्मलाइजेशन का मार्क जो नॉर्मलाइज नॉर्मलाइज करके कितना नंबर आपको आया है वो अभी आपको पब्लिश नहीं किया जाएगा। और साथ ही आपको रॉ मार्क्स कितना आया फाइनल वो भी आपको पब्लिश अभी नहीं किया जाएगा। अभी केवल और केवल जो कट ऑफ है उसे एक बार शो कर दिया जाएगा, और कट ऑफ के साथ ही साथ आपका जो सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है सिलेक्शन का लिस्ट, तो मेन चीज़ दो होगा, केवल कट ऑफ एक पब्लिश किया जाएगा और साथ ही दूसरा होगा आपका सिलेक्शन का लिस्ट, कितने छात्र छात्र सेलेक्ट किए हैं उनका लिस्ट होगा। तो छात्रों की संख्या आप जब जानते हैं पहले से फिक्स रहता है कि इतने ही छात्र को रिजल्ट देना है, तो उतने ही छात्र को उसके अंतर्गत समाहित किया जाएगा। तो आ, इसको अगर आप चेक करना चाहते हैं तो जो पीडीएफ सिलेक्शन लिस्ट का खुलेगा उसमें आपको अपना जो रोल नंबर है उसको एंटर करना पड़ेगा, उसमें आपको पता चल जाएगा आप क्वालिफाई किए हैं या नहीं किए हैं। तो इस समय आपका कोई भी जो हम फाइनल आपको बता दें, या जो नए छात्र हैं वो जान लें, और जो पुराने हैं वो नहीं जाने, वो नहीं जानते हैं वो भी जान लें कि इस समय आपका नॉर्मलाइज्ड मार्क फाइनल और फाइनल रो मार्क आपको पब्लिश नहीं किया जाएगा इस रिजल्ट में। और ये कब आएगा तो इसकी बात करें तो एसएससी 10 दिन 15 दिन के बाद इसे जारी करने का काम करता है। यह प्रत्येक साल की बात है, हर साल यही होता है। तो अभी आपका यही आएगा। और कट ऑफ की बात करें तो इसके लिए आप मैं आपको पिछले ईयर का कट ऑफ दिखा रहा हूँ, जिस सबसे इंपॉर्टेंट है उसको देखना। ये प्रीवियस ईयर के कट ऑफ है, देख लीजिए। उसके बाद हम आपको इस साल का कट ऑफ बताएंगे। प्रीवियस ईयर के डबल ए ओ पद के लिए कट ऑफ देख सकते हैं, जनरल के लिए एक सौ सैंतीस और ओबीसी के लिए इतना देख सकते हैं एक सौ इकतीस, एससी के लिए इतना, एसटी के लिए इतना रहा था। तो इस बार अगर कट ऑफ की बात करें तो अगर कट ऑफ इससे अगर बढ़ता है तो इसी के आसपास रहने की उम्मीद है, एक सौ चालीस के नीचे ही रहेगा एओ का कट ऑफ। तो जो भी छात्र यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि एग्ज़ाम किस शिफ्ट में छात्र दिए हैं उनके शिफ्ट के अनुसार वेरीफाई करेगा, क्योंकि जानते हैं आपकी जो जो छात्र शुरू में एग्ज़ाम दिए हैं उनका नंबर अगर शुरू के तीन चार दिन एग्ज़ाम जो छात्र दिए हैं उनका नंबर अगर सौ के बीच में भी सौ से लेकर के रो मार्क जो उनका है सौ से लेकर के एक सौ दस के बीच में भी आता है तो उनका सिलेक्शन आसानी से हो जाएगा, क्योंकि शुरू में क्वेश्चन थोड़े से अच्छे लेवल के थे और बाद में जिनका जो जनरल के कैंडिडेट हैं, मैं जनरल की बात कर रहा हूँ, और बाद में जो अंतिम में जो छात्र हैं उनका सिलेक्शन, उनको सिलेक्शन लेने के लिए उनका नंबर अगर उनका रॉ मार्क अगर वो मिला चुके हैं आंसर की, अगर उनके पास 130 के आसपास में आ रहा है नंबर तो भी उनका सिलेक्शन आसानी से हो जाएगा। तो इस बार देखिए जैसे ही अभी फाइनल यहाँ पे नंबर्स आता है तो आपको पता चल जाएगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपका रिजल्ट कब पब्लिश किया जाएगा। तो सबसे इम्पोर्टेंट आज का यही है कि आपका रिजल्ट कब पब्लिश किया जाएगा। तो आपका रिजल्ट फ्राइडे के दिन, फ्राइडे आप ये डेट फिक्स कर लीजिए, फ्राइडे के दिन छब्बीस छब्बीस तारीख को, छब्बीस जून आप कह सकते हैं, छब्बीस जून को आपका रिजल्ट शाम को सात से आठ के बीच में पब्लिश किया जाएगा। तो ये डेटा फिक्स कर लीजिए और इसी दिन आपका रिजल्ट पब्लिश होगा छब्बीस जून को फ्राइडे के दिन सात से आठ के बीच में। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट आज के लिए एक आपका, आपके पास इन्फॉर्मेशन है। तो जो भी छात्र SSC CGL के हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं, प्रिपरेशन करना चाहते हैं, रिजल्ट देख कर कि हमारा रिजल्ट हो जाएगा तभी हम प्रिपरेशन पार्ट टू का, टायर टू का करेंगे, तो उनके लिए मैंने एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताया है। उसी की अगर उसके दायरे में वो आते हैं तो प्रिपरेशन करें, नहीं तो वो छब्बीस तारीख जो है छब्बीस जून का वेट करके अपना प्रिपरेशन को कर सकते हैं। छब्बीस जून को पक्का आपका रिजल्ट पब्लिश कर दिया जाएगा फ्राइडे के दिन सात से आठ के बीच में। तो देखिए जैसे रिजल्ट आता है तो हम आपको इन्फॉर्मेशन देने का काम करेंगे। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दूसरे टॉपिक के साथ, जिसमें जो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होगा और उसमें ज़्यादा आपके लिए इन्फॉर्मेशन होगा। तब तक के लिए धन्यवाद।